इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अगर किसी भी कॉन्टैक्ट को अपने Android phone से डिलीट करते हैं, जैसे यहाँ पर हम उसको डिलीट करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ आता है कि ये जो है अकाउंट जो है वो डिलीट नहीं होता है। बेसिकली वो यहाँ पर इस तरीके से दिखाता है जो आप देख सकते हैं, बाहर से अगर हम इसको डिलीट करते हैं तो अब यहाँ पर ये वापसी आ जाएगा, क्योंकि ये जो हमारे अकाउंट्स रहते हैं, जो contacts रहते हैं, ये हमारे गूगल ड्राइव में सेव रहते हैं या गूगल अकाउंट में सेव रहते हैं या व्हाट्सएप अकाउंट में या किसी भी अकाउंट में सेव रहते हैं, जो कि इन चीज़ों पर डिपेंड रहता है। बहुत सारे कॉन्टैक्ट हैं तो उनको सेव कर लेते हैं। अब सबसे मेन जो होगा वो यहाँ पर जीमेल का ही अकाउंट होगा। 90% तक जीमेल के अकाउंट ही उनको सेव कर लेते हैं या आप बैकअप ले लेते हैं उनका, बट वो अकाउंट आप डिलीट, वो वो कॉन्टैक्ट जो है वो आप डिलीट कर देते हैं बार बार, बट वो अगर आप दोबारा स्कैन करते हैं तो वो सब के सब आ जाते हैं। अब उनको Permanently डिलीट आप कैसे करें, तो उनको आपको अपने अकाउंट में से अनलिंक करना होगा। सबसे पहले जब आप उसको अनलिंक करेंगे तभी आप उसको डिलीट कर पाएंगे। अब अनलिंक कैसे करेंगे, आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट के पूरे हिस्से पर जाना है, ठीक है। अब जैसे आप खोलते हैं, मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। पर मैंने ये नंबर जो है डाला, मैं यहाँ पर इसको होल्ड करता हूँ, यहाँ पर डिलीट जो आपको बता रहा था वो इस तरीके से लिखा हुआ था, बट इसको आपको खोल लेना है। यहाँ पर इसको ओपन इन Contacts में जाकर जो ऑफिशियल है उसको खोल लेना होगा। यहाँ पर आपको तीन लाइनें दिखेंगी, इस पर टिक कर देना होगा और व्यू लिंक it contacts पर जाना होगा। अब यहाँ पर जितने भी आपके अकाउंट होंगे वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर ब्लर हो रहा है, बट यहाँ पर आपको अनलिंक कर देना है। जैसे आप इनको अनलिंक करेंगे इस तरीके से यहाँ पर, तो ये कॉन्टैक्ट के बहुत सारे नंबर आपके सामने आ जाएंगे। अब जैसे ही आप उन पर टिक करेंगे, क्योंकि तीन कॉन्टैक्ट पर हमारा जो है सेव था, उस पर आप जैसे ही टिक करते रहेंगे वो डिलीट होते रहेंगे, ठीक है। अब ये Permanently डिलीट है, बट वहाँ पर अभी आपको आ रहा था, बट यहाँ पर ही आप Permanently डिलीट हो जाएंगे। तो अब जैसे ही मैं यहाँ पर इसको डिलीट करता हूँ तो यहाँ पर इनने सिंपली कह दिया है कि ये जो है कॉन्टैक्ट में से ओनली अकाउंट्स में से अब ये जो है रीड नहीं होगा। तो ये प्रोसेस रहता है इनको डिलीट करने का, अकाउंट के अंदर से अनलिंक करके डिलीट करने का। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।